नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे मैथ का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। इसमें आपको सबसे आसान ट्रिक बताएंगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। किसी संयुक्त परिवार में दादा दादी की औसत आयु सड़सठ वर्ष है, माता पिता की औसत आयु छत्तीस वर्ष है तथा तीन पौत्र पौत्रियों की औसत आयु छः वर्ष है। संपूर्ण परिवार की औसत आयु कितनी होगी? देखिए क्या करना है, दादा दादी है तो ये लिखेंगे दो और सड़सठ है तो क्या करेंगे, सड़सठ से मल्टीप्लाई करेंगे, गुना कर लेंगे, कितना आ जाएगा एक सौ चौंतीस। उसके बाद माता पिता यहाँ दो हो जाएगा, कितना है औसत छत्तीस, तो छत्तीस से मल्टीप्लाई कर लेंगे, कितना आ जाएगा बहत्तर, इस जगह बहत्तर लिख लेते हैं। आगे पढ़ना है, तीन पौत्र पौत्रियों की औसत आयु छः वर्ष है, ये तीन है कितना छः वर्ष, तो छः तिया कितना आ जाएगा अठारह। अब क्या करेंगे, सभी को जोड़ लेंगे, आठ दो दस चार चौदह और इधर सात तीन दस एक ग्यारह एक बारह एक एक दो, दो सौ चौबीस आ गया। और टोटल परिवार इसमें से कितना आ जाएगा चार तीन सात, तो क्या करेंगे सात से भाग दे देंगे तो औसत वर्ष आ जाएगा इसका, तो सात से भाग देंगे सात तिया इक्कीस, बचा कितना दो एक सात दूना चौदह, कितना आंसर आ जाएगा बत्तीस वर्ष। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोई धनराशि साधारण ब्याज की तीन वर्षों में आठ सौ चालीस तथा सात वर्षों में बारह सौ रुपया हो जाती है, मूलधन का मान क्या होगा? इसके लिए क्या करना है, देखिए तीन वर्ष में कितना बोल रहा है, तीन वर्ष में आठ सौ चालीस बोल रहा है और सात वर्ष में कितना बोल रहा है बारह सौ। अब क्या करेंगे, इसमें से घटाएंगे तो ये कितना कितना वर्ष आ जाएगा पाँच चार वर्ष आ जाएगा। सात में तीन घटा लेंगे कितना आ जाएगा चार वर्ष, और इधर से घटा लेंगे बारह सौ में आठ सौ चालीस घटा लेंगे कितना आ जाएगा तीन सौ साठ। तो एक वर्ष का निकाल लेंगे नौ चौके छत्तीस, तो एक वर्ष बराबर कितना आ जाएगा नब्बे। तो निकालना है पहले कितना तीन वर्ष का, तीन वर्ष से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर भी करेंगे तो नौ तिया, इससे तीन से करेंगे मल्टीप्लाई नौ तिया सत्ताईस, कितना आ जाएगा दो सौ सत्तर। अब क्या करेंगे दो सौ सत्तर को आठ सौ चालीस में दो सौ सत्तर घटा लेंगे कितना आ जाएगा पाँच सौ सत्तर। पाँच सौ सत्तर देखिए ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो संख्या तीसरी संख्या के क्रमशः दस प्रतिशत और बारह प्रतिशत कम है, पहली संख्या के बराबर बनने बनाने के लिए दूसरी संख्या को कितना प्रतिशत बढ़ाना होगा? तो ये भी आसान है। सबसे पहले यहाँ पे ध्यान देना है, दो संख्या बढ़ रहा है, पहले क्या बोल रहा है दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत कम हो रहा है, तो सौ में दस घटा लेंगे कितना आ जाएगा नब्बे। तो यहाँ से दूसरी संख्या और तीसरी संख्या लिख लेते हैं, सौ में दस घटाएंगे तो नब्बे और बीस घटाएंगे तो अस्सी आ जाएगा। और तीसरी संख्या पहले बराबर दूसरी संख्या को कितना प्रतिशत, तो तीसरा संख्या के कितना आ जाएगा हंड्रेड प्रतिशत। अब क्या करेंगे देखिए इससे से कितना घट रहा है दस घट रहा है, किससे अस्सी पे, तो दस यहाँ होगा और मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा सौ, तो यहाँ से जीरो से जीरो और इससे कटाएंगे तो कितना आ जाएगा बारह दशमलव पाँच आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात ग्यारह है। यदि दोनों संख्याओं में दस की वृद्धि की जाए तो अनुपात सात अनुपात तेरह हो जाता है। दोनों संख्याओं का योग क्या होगा? कितना बोल रहा है, पाँच अनुपात ग्यारह और ये सात अनुपात तेरह में हो रहा है। अंतर दोनों तरफ सेम होना चाहिए। इधर देखिए दो, इधर भी दो, तो दो बराबर दस की वृद्धि हो रही है, तो दस इसे दो से कितना दस गुना है, दस जो है कितना गुना है, भाग दे के देखेंगे तो पाँच गुना ज़्यादा है, पाँच गुना ज़्यादा। पूछा है संख्याओं का योग, तो संख्या का योग या तो यहाँ पे इसको जोड़ लेंगे और पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आ जाएगा, या तो एक एक करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ से पाँच से करेंगे ये कितना आ जाएगा पच्चीस, और इसको भी पाँच से करेंगे कितना आ जाएगा पचपन, दोनों को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा अस्सी। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक विद्यार्थी ने जितने सवाल सही हल किए उससे दोगुने गलत हल किए। यदि चौवन सवालों को हल किया तो सही हल किए गए सवालों की संख्या ज्ञात कीजिए। एक तरफ सही का लिख लेते हैं और एक तरफ गलत का। क्या बोल रहा है कि जितना हल एक विद्यार्थी जितने सवाल सही हल किए उसके दोगुने गलत किए, तो एक सही सही कर रहा है तो दो गुना गलत कर रहा है। ये टोटल कितना आ जाएगा तीन। दिया कितना चौवन सवाल को हल किया चौवन, इससे कितना गुना तीन से चौवन को भाग देखेंगे, भाग देके देखेंगे तो अठारह गुना ज़्यादा, अठारह तिया चौवन, तो ये भी अठारह गुना हो जाएगा, कितना आ जाएगा छत्तीस, और ये सही वाला भी अठारह, कितना आ जाएगा अठारह। पूछा किस है सही हल किए गए सवालों की संख्या कितना आ जाएगा अठारह आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह क्रमागत संख्याओं का औसत अठारह है, यदि उन सभी संख्याओं को दो से विभाजित किया जाए तो नया औसत क्या होगा। देखिए यहाँ पंद्रह क्रमागत संख्या का औसत कितना अठारह है, तो दो से विभाजित किया जाएगा तो इसी को दो से विभाजित कर लेंगे कितना आ जाएगा नौ। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है। एक दुकानदार कहता है कि मैं सभी वस्तुएं सभी वस्तुएं क्रय मूल्य पर बेचता हूँ, लेकिन वह एक किलो के वाट के स्थान पर 800 ग्राम के वाट का इस्तेमाल करता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए एक, एक किलो में कितना ग्राम होता है, एक हज़ार ग्राम होता है, तो पहले क्या लिख लेंगे एक हज़ार ग्राम लिख लेंगे। उसके बाद 800 ग्राम का इस्तेमाल कर रहा है, 800 ग्राम का इस्तेमाल कर रहा है, इसमें कितना का प्रॉफिट हो रहा है इसको 200 का, लेकिन यहाँ पे कितना का इस्तेमाल कर रहा है 800 का, तो इसको लिखेंगे नीचे 800, मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा 100 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से कटा सकते हैं, डबल जीरो से डबल जीरो, दो चौके आठ और पच्चीस चौके कितना आ जाएगा एक सौ, कितना आंसर आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 500 लीटर के दूध के घोल में 40% दूध है, कितना और दूध मिला दिया जाए कि ताकि घोल में दूध की मात्रा 60% बन जाए। तो सबसे पहले देखिए 500 लीटर लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे लिखना है ये दोनों का अंतर 40 और 60 का अंतर कितना है, 20 का, तो इस जगह लिखेंगे 20 और नीचे क्या लिखेंगे, इस जगह लिखना है 100 माइनस नई मात्रा, 100 माइनस नई मात्रा, यहाँ लिखना है नई मात्रा, 100 माइनस नई मात्रा, यहाँ पे लिखना है 100 माइनस नई मात्रा। तो देखिए 100 में 60 घटाएंगे, नई मात्रा कितना है 60, तो कितना आ जाएगा यहाँ 40, तो 20 दूना 40 और 2 से इसको कटा लेंगे कितना आ जाएगा 250। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी वस्तु को 524 में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितना कि उसे चार सौ बावन में बेचने पर हानि, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। तो देखिए जब भी है तो ये क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के दो से भाग दे देंगे, चार पाँच सौ चौबीस और चार सौ बावन को जोड़ लेंगे और इसको दो से भाग दे देंगे। नौ सौ छिहत्तर भाग दो कितना आ जाएगा चार सौ अट्ठासी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राम और श्याम से 20 वर्ष छोटा है, 5 वर्ष पूर्व उनकी आयु में तीन अनुपात पाँच का अनुपात था, उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। देखिए राम और श्याम का पूछा है, ये कितना दिया गया तीन अनुपात पाँच, पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु तीन अनुपात पाँच था, उनकी वर्तमान आयु। तो अंतर पहले देखना है, ये दोनों का अंतर कितना है 2 वर्ष का, लेकिन इसके बराबर कितना दिया गया है 20, तो इससे कितना 10 गुना ज़्यादा, तो ये भी 10 गुना हो जाएगा, कितना आ जाएगा 30, और ये भी 10 गुना कितना आ जाएगा 50। अब बोल रहा है 5 वर्ष पूर्व, तो क्या करेंगे इसमें से 5 वर्ष जोड़ लेंगे तभी तो आ जाएगा। तो 5 वर्ष जोड़ेंगे इधर कितना आ जाएगा 35, और पचपन, पचास में 5 जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 55। तो दोनों का योग पूछा है यहाँ पे, उनकी वर्तमान आयु का योग 55 और 35 को जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा 90। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।